आज तक किसी को इन यूट्यूबरों से न्याय मिला है? अगर किसी को मिला होगा तो कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मेरे नज़र में तो बिहार में ऐसा कोई नहीं है जिसको कि ये न्यूज़ 18 और बिहार झारखंड के जो यूट्यूबर आप लोगों ने देखा, शेर दहाड़ते हुए पहुंच चुका है तमिलनाडु। तमिलनाडु में आज 31 मार्च को मदुरई हाईकोर्ट में पेश किया जाएगा। उसके बाद अभी जो है आज के दिन मनीष कश्यप को मदुरई कोर्ट से वहाँ सुनवाई होने के बाद फिर उसको बिहार के लिए लाया जाएगा, क्योंकि चार तारीख को बेतिया में उनका कोर्ट न्यायालय के परिसर में उनका पेशी है और वहाँ पे सुनवाई किया जाएगा। लेकिन शेर किस प्रकार से दहाड़ते हुए तमिल पटना एयरपोर्ट पर जा रहा है और गया, ये आप स्क्रीन पर भी वीडियो देख रहे होंगे। और जाने के बाद जो है वहाँ पहुँचने के बाद भी बहुत सारे सोशल मीडिया पे उसका वीडियो आता है और बहुत सारा खबर चल रहा है। लेकिन खबर ये है कि मनीष कश्यप अगर मजदूरों के लिए आवाज़ उठाया है, मनीष कश्यप अगर सही में मजदूरों के लिए आवाज़ उठाया है, तब तो बिहार सरकार उसके साथ ये अन्याय कर रही है। अगर मनीष कश्यप का वीडियो फर्जी है तब तो न्यायालय को उस पर दंड, उसको दंड देना चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि कुछ सोशल मीडिया के यूट्यूबर जो हैं वो खुद को कहते हैं कि मैं पत्रकार हूं, लेकिन सोशल मीडिया पे ही उनका केवल वीडियो आता है। तो इसी के लिए वो यूट्यूबर जो बड़े नाम रखे हैं, न्यूज़ 18 बिहार, जी झारखंड, बिहार झारखंड, ये सब जो हैं दिन भर मनीष का ही जाप करते हैं और मनीष का ही पोल खोलते हैं और मनीष का ही हकीकत दिखाते हैं। लेकिन मनीष का हकीकत इस प्रकार से दिखाते हैं कि बिहार के लोग जो हैं ये सोचने पर मजबूर हो जाएं, मजबूर हो जाएं कि मनीष कश्यप इतना बड़ा अपराधी है, मनीष कश्यप इतना बड़ा संगी है, मनीष कश्यप ये है, मनीष कश्यप वो है। फिलहाल मनीष कश्यप तमिलनाडु पुलिस के हिरासत में है। मनीष कश्यप चेन्नई पहुंच चुका है। मनीष कश्यप की आज पेशी है मदुरई कोर्ट में। लेकिन अभी जो मामला आया है तमिलनाडु से, तमिलनाडु में दही के नाम को लेकर जो है हिंदी में दही लिखा हुआ जो रैपर था उस, उस पर बदलाव करते हुए उसका नाम वहाँ के लोकल नाम के अनुसार ही उसका नाम पेश, मतलब वहाँ के मुख्यमंत्री जो हैं वो बोले कि वहाँ का लोकल नाम ही इसको दिया जाए, क्योंकि हम लोग हिंदी को अपने लोकल लैंग्वेज को ही ज़्यादा बढ़ावा देना चाहते हैं। फिलहाल सोचने की बात यह है कि अगर तमिलनाडु में हिंदी भाषा को और लोकल भाषा को ही ज़्यादा बढ़ावा दिया जाता है तो बिहार के जो मज़दूर वहाँ अभी रह रहे हैं, क्या उनको परेशानी नहीं होती होगी?
क्या उनके साथ जो है परेशानी नहीं होती होगी? लेकिन फ़िलहाल ये तो सवाल उठता है और सवाल का जवाब आप लोग से ही मैं चाहूँगा कि कमेंट में दीजिएगा ज़रूर। और मनीष कश्यप की बात रही तो लगातार सोशल मीडिया पे ये चीज़ दिखाया जा रहा है कि मनीष कश्यप का मोबाइल ही बहुत बड़ा राज खोलेगा, मनीष कश्यप का जो दोस्त है मनी द्विवेदी वही बहुत बड़ा राज खोलेगा, वही बहुत बड़ा फ्रॉड है। मैं उसके बाद रजनीश है, उनका खास मित्र जो है रजनीश, वो कितना करोड़ और कितना गबन कर चुका है। संगी यूट्यूबर मनीष कश्यप का दोस्त रवि भट्ट है जो कि बहुत बड़ा अपराधी है और लगातार सोशल मीडिया पे भी आप लोग देख रहे हैं कि रवि भट्ट जो है लगातार वीडियो बना रहे हैं और लगातार सोशल मीडिया पे एक्टिव है। फिलहाल मनीष कश्यप को लेकर ये सब जो जानकारी है वो सोशल मीडिया के यूट्यूबर लोग जो हैं वो दे रहे हैं। भले ही उनके नाम का चैनल, उनका जो चैनल है उनका नाम अलग हो, लेकिन है वो यूट्यूबर। कि आप भी देख रहे हैं केवल सोशल मीडिया पे ही वो एक्टिव है। जिस प्रकार से Manish Kashyap social media, Instagram, Facebook, Twitter इस पे एक्टिव थे, उसी प्रकार से उनका भी चैनल जो है इसी सब पे आता है। और खुद को इतना बड़ा पत्रकार कहते हैं कि आज तक किसी गरीब को न्याय दिलवाए नहीं होंगे, किसी गरीब के लिए आवाज़ उठाए नहीं होंगे, क्योंकि उनको तो सैलरी पे पलना है, सैलरी उनको लेना है, कंपनी सैलरी देगी और उसी में उनको जो है केवल कंपनी का, कंपनी को खुश करना, उसके बाद सरकार को खुश करना। और मनीष कश्यप तो ऐसा काम करता नहीं था। मनीष कश्यप तो सीधा ग्राउंड जीरो पे उतर के गरीबों का आवाज़ उठाता था और जो पीड़ित परिवार है उसका आवाज़ उठाता था। उसके आवाज़ उठाने से दस पत्रकार लोग वहाँ पहुँच जाते थे और दस पत्रकार जब आवाज़ उठाएंगे तो सरकार को, वहाँ के पुलिस प्रशासन को सुनना पड़ता था और कार्रवाई करनी पड़ती थी। लेकिन आज तक किसी को इन यूट्यूबरों से न्याय मिला है? अगर किसी को मिला होगा तो कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मेरे नज़र में तो बिहार में ऐसा कोई नहीं है जिसको कि ये न्यूज़ एटीन और बिहार झारखंड के जो यूट्यूबर लोग हैं, जो इतना मात्रा में बिहार में इनको दिया गया, न्यूज़ एटीन वाले कंपनी के मालिक से भी मैं कहना चाहूँगा कि भैया आप लोग इतना मैन पावर लगाए हुए हैं, फिर भी आपका जो मैन पावर जो है वो ग्राउंड जीरो पर क्यों नहीं जाता है? और ग्राउंड जीरो पर जाकर जो अभी छपरा कांड हुआ है उसमें जाकर उस अपराधी के घर के बारे में क्यों नहीं दिखाता है? चलिए वहाँ तक बात हटाइए। अभी जो रेप हुआ है बेगूसराय में दो साल की बच्ची के साथ, उसके, उसके न्याय के लिए आप लोग क्यों नहीं आवाज़ उठाते हैं? चलिए वो हटाइए। अभी जो कटिहार में नरसंहार हुआ था उसके लिए आप लोगों ने क्यों आवाज़ नहीं उठाया था? क्या बिहार में अभी अपराध कम हो गया है? क्या बिहार में अभी अपहरण नहीं हो रहा? अभी डॉक्टर का जो मामला है पटना में, उस पर आप लोग कब धरने पर बैठेंगे? न्यूज़ एटीन वाले, बिहार झारखंड वाले, आप लोग से मैं पूछना चाहता हूँ, आप लोग इतने बड़े चैनल लेकर, सैटेलाइट लेकर और सोशल मीडिया पे इतना एक्टिव है कि आपका एक मिनट में चार गो वीडियो आता है। चार वीडियो में एक बार भी आप ये नहीं कहते हैं कि जो डॉक्टर हैं वो इतने दिन से लापता है, बिहार सरकार की लापरवाही है, बिहार सरकार इस पर एस I T गठन क्यों नहीं कर रही, बिहार सरकार इसको खोज छानबीन क्यों नहीं कर रही, मुजफ्फरपुर से डॉक्टर से फिरौती मांगा जाता है दो करोड़ का, मंत्री जी जो है इसमें ये है, मंत्री जी वो हैं, इनके बारे में कब बोलिएगा? कब तक गुमराह कीजिएगा बिहार की जनता को? कब तक सरकार की दलाली कीजिएगा? कब तक सरकार का जो है तलवा चाटिएगा?
अरे कभी तो ग्राउंड आपके पास, हमको लगता है कि ये जितने यूट्यूबर हैं इनके पास जो है दिल और जो है इनके पास दिमाग का तो है ही, दिमाग तो मैं मानूंगा कितना दिमाग है, ठेहुना में ही दिमाग है ये लोग का। और कब तक ये लोग जो है सरकार की दलाली करके अपना चैनल और टीआरपी चलाते रहेंगे? एक दिन ऐसा आएगा कि बिहार की जनता जो है ना आपको नकार देगी, बिहार की जनता आपको ठुकरा देगी। और आज जो आप टीआरपी टीआरपी खेल रहे हो ना, ये टीआरपी एक दिन आपको बहुत भारी पड़ेगा, क्योंकि बिहार की जनता जो है अब जाग चुकी है, अब अपना हक खोज रही है। और जो ये तीस बत्तीस साल से बिहार की जनता को ठगा गया है, बिहार की जनता को पलायन के, के लिए मजबूर किया गया है, ये सारा चीज़ बिहार की जनता समझती है और बिहार की जनता इसका जो है भरपूर फ़ायदा उठाएगी। इस बार देखिएगा बदलाव भी होगा, इस बार देखिएगा किस प्रकार से जो है आप लोग का टीआरपी चमकेगा। बाकी आप क्या सोचते हैं इस वीडियो के माध्यम से कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय बिहार।